कमेंसरेबिलिटी जो है वो कमेंसरेबिलिटी जरूरी थी और इसलिए वैल्यू फॉर्म पैदा हुआ। Value is nothing but objectified labour, वस्तुगत वस्तुकृत श्रम जो है वही मूलतः वैल्यू उसी को बोलते हैं। और ये वैल्यू पैदा होता है एब्स्ट्रैक्ट लेबर से। मार्क्स ने कॉन्क्रीट और एब्स्ट्रैक्ट लेबर को अलग किया। मैं इन डिटेल्स में ज्यादा नहीं जाऊंगा, एक कैविएट भी जोड़ना चाहूंगा। अभी मैं हम लोग जहां से बातचीत शुरू कर रहे हैं वहां पे हम लोग को बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट पे बात कर रहे हैं, आगे हम थोड़े ज्यादा इंट्रिकेट कॉन्सेप्ट पे बात करेंगे और उसमें मैं कुछ चीजें अज्यूम करके चलूंगा कि लोगों को पता है, क्योंकि आप सभी लोग पढ़ सकते हैं कैपिटल, है ना, वो कैपिटल या कोई भी मार्क्सिस्ट पॉलिटिकल इकोनॉमी की टेक्स्ट बुक पढ़ सकते हैं और आप पता कर सकते हैं कमोडिटी क्या होती है, यूज वैल्यू क्या होती है, एक्सचेंज वैल्यू क्या होती है, एब्स्ट्रैक्ट लेबर क्या होता है, कॉन्क्रीट लेबर क्या होता है। तो इसलिए ये जाहिर सी बात इसलिए जाहिर सी बात है कि यहाँ पर हम लोग कोई इकोनॉमिक्स की क्लास तो ये है नहीं, और मुझसे ज्यादा समझदार लोग यहाँ मैं देख रहा हूँ बैठे हुए, मुझसे ज्यादा अनुभवी और समझदार, तो ये बड़ी छोटा मुंह बड़ी बात हो जाएगी कि मैं बताऊं कि यूज वैल्यू क्या होता है, एक्सचेंज वैल्यू क्या होता है। मैं इसलिए मानकर आगे कुछ ज्यादा इंट्रिकेट कॉन्सेप्ट्स पे बात करूंगा। लेकिन आ, हाँ, मार्क्स जैसे यहां से बात शुरू हुई थी कि मार्क्स ने अपने कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन के डायनेमिक्स को डिस्कवर करने की अपनी स्टडी में pre capitalist mode of production से भी कंपैरिजंस किए। जैसे कि मैंने बताया कि सरप्लस प्रोडक्ट पहले कैसे अप्रोप्रिएट होता था और वैल्यू फॉर्म के इमर्ज होने के बाद कैसे ये अप्रोप्रिएशन छुप गया, क्योंकि जो सरप्लस लेबर टाइम है जिसमें कि वो अपने मालिक के लिए पैदा कर रहा है मजदूर या प्रोड्यूसर, और जो नेसेसरी लेबर टाइम है जिसमें कि वो अपने लिए पैदा कर रहा है, it becomes one homogeneous labour time. वो सुबह नौ बजे जाता है और पांच बजे आता है, नौ बजे से पांच बजे तक वो काम करता है, तो वो पूरे टाइम अपने लिए नहीं काम करता है। ये किस चीज में छुप जाता है? ये इक्वालिटी ऑफ एक्सचेंज के पर्दे के पीछे ये अप्रोप्रिएशन ऑफ सरप्लस जो है वो छिप जाता है। तो ये जिसको कह सकते हैं आप कि एक veneer of honest to God equality of exchange, कि भाई वर्कर काम करता है आठ घंटे, पूंजीपति उसको आठ घंटे के काम का पैसा देता है, तो पूंजीपति का मुनाफा कहां से आता है? लेकिन इसको बताने के लिए बहुत साष्टांग मतलब द्रविड़ प्राणायाम लोगों ने किया, बुर्जुआ पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स ने, वो बताया कि मार्केट में उसकी सप्लाई जब कम होती है तो उसका प्राइस बढ़ जाता है और वो बढ़े हुए प्राइस की वजह से उसका मुनाफा आता है। लेकिन ऐसे में किसी दूसरे कैपिटलिस्ट प्रोड्यूसर के लॉस पर ही पहला प्रोड्यूसर अपने आप को एनरिच कर सकता है, कैपिटलिस्ट ओनर। ऐसी सूरत में कैपिटलिस्ट Class as a class can not grow rich. Capitalist class as a class can grow rich only by appropriating the surplus product produced in the surplus labor time. Now the problem which comes with the emergence of capitalism is that the appropriation of surplus becomes, you know, hidden under this veneer of equality of exchange. और इसलिए मार्क्स यहाँ पर दोनों का कंपैरिजन करके दिखाते हैं और दिखाते हैं कि कैपिटलिज्म में किस तरीके से सरप्लस अप्रोप्रिएट होता है, लेकिन इस प्रोसेस में वो फ्यूडल मोड ऑफ प्रोडक्शन या pre capitalist mode of production के बारे में भी बहुत वैल्यूएबल इंसाइट्स देते हैं। और इसलिए उनका एक अलग कलेक्शन भी है, Marx on pre capitalist social formation, जो बहुत पहले छपा था लंदन से, एरिक हॉब्सबॉम ने उसको एडिट किया था पहली बार, और वो संकलन में ऐसे ऑब्जर्वेशंस को एक जगह कंपाइल किया गया। तो इस तौर पे कुछ लोग का ये कहना था कि नहीं, मार्क्स का जो कैपिटल का कोई रिश्ता नहीं है फ्यूडल मोड ऑफ प्रोडक्शन से, ये कोई आ, ये सिर्फ और सिर्फ कैपिटलिज्म के बारे में बताता है और ये इसको जो है किसी भी तौर पे फ्यूडलिज्म या स्लेव मोड ऑफ प्रोडक्शन या any kind of pre capitalist mode of production को समझने के लिए इसका इस्तेमाल करने की बात बेकार है। ये कहने वाले लोग जैसे लुई अल्थूसर थे, कोलेटी थे, बॉगदानोव ने बहुत पहले रूस में कहा था, ये आई आई रूबिन ने कहा था। तो इस तरह के लोग, लेकिन ये व्यू एक बहुत ही एहिस्टोरिकल किस्म का व्यू है जो ये नहीं देखता है कि मार्क्स के वर्क को टोटलिटी में नहीं देखता है। लेकिन इस सब के बावजूद ये बात सच है कि मार्क्स के कैपिटल का जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट था वो था unravelling the laws of motion of capitalism. ये उसका पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट डेफिनेटली था, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरा जो सवाल एक अहम सवाल है जो कि मार्क्स के इस वर्क को पहले लिखे गए पॉलिटिकल इकोनॉमी के सारे ट्रैक्ट से अलग करता है, वो है मेथड ऑफ कैपिटल। जो मेथड मार्क्स ने अपने एनालिसिस के लिए कैपिटल में लगाया, जो मटीरियलिस्ट डायलेक्टिक्स का मेथड है, और मार्क्स ने खुद कई बार यह कहा कि मैं पहला व्यक्ति हूं, मार्क्स बहुत ही रेयरली ऐसी भाषा में बात करते हैं, लेकिन उन्होंने कई बार कहा, जैसे अठारह सौ बहत्तर में लाशात्र एक फ्रेंच सोशलिस्ट थे, उनको पत्र में उन्होंने कहा कि I am the first economist who has applied the materialist dialectical method in economic analysis. इस बात को दोबारा दोहराते हैं अठारह सौ तिहत्तर में जो जर्मन एडिशन का इंट्रोडक्शन कैपिटल का लिखा मार्क्स ने। तो इसको भी समझना बहुत जरूरी है कि ये मटीरियलिस्ट डायलेक्टिकल मेथड है क्या, मटीरियलिस्ट डायलेक्टिक्स का मेथड क्या है जिसके आधार पे मार्क्स अपने प्रीडेसेसर्स थे जो कि से जो कि महान पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट थे, एडम स्मिथ हो या रिकार्डो हो या कुछ मायनों में फिजियोक्रेट्स के पॉलिटिकल इकोनॉमी के कंट्रीब्यूशन को भी मार्क्स काफी हद तक मानते थे, खासतौर पे रिप्रोडक्शन ऑफ कैपिटलिज्म के मामले में। तो इन सब इकोनॉमिस्ट से एक मामले में मार्क्स अलग खड़े थे। ये जो मेथड है इसके मुझे लगता है बुनियादी तौर पे चार इसकी खासियतें हैं।
पहली खासियत यह है कि जो मटीरियलिस्ट डायलेक्टिक्स का मेथड है वो किसी भी आर्थिक परिघटना को आइसोलेशन में स्टडी नहीं करता है, बल्कि सभी आर्थिक परिघटनाओं को उनके इंटरकनेक्शंस में स्टडी करता है, उनके अंतर संबंधों में स्टडी करता है। पहली चीज। दूसरी चीज, वो सभी आर्थिक परिघटनाओं का मोशन में अध्ययन करता है, गति में अध्ययन करता है। वो आर्थिक परिघटनाओं को स्टैटिक कैटेगरीज या स्टैटिक थिंग्स नहीं मानता है, बल्कि उनके कांस्टेंट मोशन में उनको स्टडी करता है। तीसरी चीज, वो समूचे आर्थिक परिघटना को एक समेकित पूर्णता, एक इंटीग्रेटेड टोटलिटी के तौर पे स्टडी करते हैं। ये नहीं कि मतलब एक जगह देख रहे हैं या दूसरी जगह देख रहे हैं, इंटायर सिस्टम को वो देखते हैं, इंटायर टोटलिटी को देखते हैं। और आखिरी चीज जो इंपॉर्टेंट है वो ये कि इस टोटलिटी में वो किस चीज की स्टडी करते हैं, उसके कॉन्ट्रडिक्शंस। क्योंकि किसी भी टोटलिटी के मूव करने या उसके मोशन का कारण उसके इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शंस होते हैं। और इस तौर पे Marx capitalist mode of production के इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शंस की स्टडी करते हैं। मिसाल के तौर पे कमोडिटी की जब वो बात करते हैं तो बताते हैं कि कमोडिटी की खासियत है ऐसा प्रोडक्ट जो कि डायरेक्ट कंजम्पशन के लिए ना पैदा हुआ हो, बल्कि एक्सचेंज के लिए पैदा हुआ हो। But even in order to be exchanged it must be useful, it must satisfy some want or some need of society, which want or need in a capitalist society is not pure human or social need, but it's a want or need represented by effective demand. Effective demand एक शब्द चलता है जिसका मतलब जिस मांग को मार्केट रिप्रेजेंट करता हो। हो सकता है कि आज जो है वो नए नए खासियतों से लैस स्मार्टफोन्स की कोई जरूरत ना हो, बजाय उस बजाय उसके सोशल लेबर का आ, को दूसरी चीजों और ज्यादा जरूरी चीजों को पैदा करने में लगाया जा सकता है। लेकिन चूंकि कैपिटलिस्ट मार्केट उस डिमांड को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए वो इफेक्टिव डिमांड है। It's not truly a social demand but a demand represented by the blind forces of market. तो इस तौर पे मार्क्स उस में देखते हैं कि ये यूजफुल भी है, इसकी एक यूज वैल्यू है और इसको एक्सचेंज के काबिल होना चाहिए। हर चीज जो यूजफुल है वो एक्सचेंज नहीं होती। धूप यूजफुल है, पानी यूजफुल है, जब तक उसका प्राइवेटाइजेशन नहीं होता है तब तक वो कमोडिटी नहीं बनती है। और इसलिए जो जनरल कैरेक्टरिस्टिक है कमोडिटी की वो है it should be product of labour in general, और इन पर्टिकुलर लैंड का भी कमोडिफिकेशन हो सकता है जब उसका प्राइवेटाइजेशन होता है, लेकिन उसका भी अगर जमीन का कमोडिफिकेशन हो भी जाता है तो जमीन के मालिक को जो रेंट मिलता है वो जमीन अपने आप निकाल के नहीं देती है। जमीन पे पैदा जो होता है, जो सरप्लस पैदा होता है, उस सरप्लस का एक हिस्सा उसको रेंट के रूप में मिलता है, उसका एक हिस्सा प्रॉफिट के तौर पे कैपिटलिस्ट फार्मर के पास जाता है। वैसे मतलब जो मार्क्स ने कहा कि सरप्लस वैल्यू ट्राइफर्केट होता है रेंट, इंटरेस्ट और प्रॉफिट में। तो जो लैंड ओनर भी है वो लैंड उसको खुद ही निकाल के उसकी समृद्धि या कोई चीज नहीं दे रही है, वो लैंड पे जो प्रोडक्शन हो रहा है सरप्लस का, उस सरप्लस का एक हिस्सा लैंड ओनर को मिल रहा है। इस तौर पे रेंट जो है वो सरप्लस प्रोडक्ट का ही एक पार्ट होता है।
तो इस तौर पे मार्क्स का जो चौथा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि चीजों के इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शन को स्टडी किया जाए, क्योंकि इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शन ही चीजों को उसकी आइडेंटिटी देती है। इसीलिए Science के डिफरेंट जो ब्रांचेस हैं, they are differentiated from each other by the particular contradiction that they study. जैसे मैथमेटिक्स वो प्लस माइनस इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन को स्टडी करता है, बायोलॉजी किसी और कॉन्ट्रडिक्शन को स्टडी करता है, फिजिक्स किसी और कॉन्ट्रडिक्शन को स्टडी करता है। उसी तरीके से जो इकोनॉमिक Science है, जो कैपिटलिस्ट मोड ऑफ प्रोडक्शन का स्टडी करता है, वो बेसिकली कमोडिटी के ही इस कॉन्ट्रडिक्शन को फॉलो करता है। कैपिटलिज्म के डेवलपमेंट के हायर लेवल पे भी जो सारे कॉन्ट्रडिक्शंस पैदा होते हैं वो ultimately in the last analysis commodity form में निहित ये जो अंतर्विरोध है यूज वैल्यू और एक्सचेंज वैल्यू के, उसी का वो मीडिएटेड रिप्रोडक्शन होते हैं, उसी के मीडिएटेड मतलब कई अन्य कारकों द्वारा मध्यस्थता की वजह से पैदा हुई अभिव्यक्तियां होती हैं। तो इस तौर पर मार्क्स उसी कॉन्ट्रडिक्शन को फॉलो करते हैं और उसको स्टडी करते हैं। और इस तौर पे मार्क्स का डायलेक्टिक्स हेगेल के डायलेक्टिक्स से बहुत अलग था। मार्क्स का डायलेक्टिक्स मटीरियलिस्ट डायलेक्टिक्स था, जो real people engaged in production and reproduction of their existence, जो उसमें लगे हुए, ऐसे वास्तविक मनुष्य जो कि अपने अस्तित्व के उत्पादन और पुनरुत्पादन में लगे हुए हैं और इस प्रक्रिया में आपस में कुछ निश्चित रिश्ते बनाते हैं, उत्पादन संबंध बनाते हैं, वो वहां से शुरुआत करते हैं। इसलिए मार्क्स का मेथड कॉन्क्रीट से शुरुआत करता है, एब्स्ट्रैक्ट की तरफ जाता है, वापस कॉन्क्रीट की तरफ आता है, यानी कि वो कॉन्क्रीट डेटा गैदर करता है, कॉन्क्रीट डेटा इकोनॉमिक डेटा का जनरलाइजेशन करता है, सामान्यीकरण करता है, उस जनरलाइजेशन के जरिए कॉन्सेप्चुअल नॉलेज पे पहुंचता है कैपिटलिज्म के, और उस कॉन्सेप्चुअल नॉलेज को टेस्ट करने के लिए वो वापस कॉन्क्रीट की तरफ जाता है कि whether the generalisation is correct और नॉट. और ये प्रक्रिया कभी खत्म नहीं होती है। ये कॉन्क्रीट से एब्स्ट्रैक्ट की तरफ मूवमेंट और एब्स्ट्रैक्ट से कॉन्क्रीट की तरफ मूवमेंट, ये एक कॉन्टिन्यूअस परपेचुअल मूवमेंट होता है Science का, जिस प्रक्रिया में Science अपने आप को डेवलप करता है और नई रियलिटीज को समझता है।